दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? दोस्तों बिना समय गवाए डायरेक्ट हम आपको इसके औषधीय गुण और नाम व पहचान कराते हैं। तो देखिए, यह जायफल जो दखनी जायफल होता है उसके ऊपर की परत को जावित्री बोला जाता है। और दोस्तों आपने मसालों में, गरम मसालों में इसका प्रयोग तो ज़रूर देखा होगा खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए, लेकिन कुछ लोग इसके औषधीय गुणों से वंचित रह जाते हैं। तो हम इस वीडियो के माध्यम से उन्हें इससे परिचित कराते हैं। और दोस्तों आपको यह वीडियो एनिमेशन, तरंगें वगैरह आपको इस वीडियो में न दिखेंगी, तो डायरेक्ट इसमें हम औषधीय गुणों की बात करते हैं बिना किसी एनिमेशन के। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इस जावित्री के गुण बताते हैं। तो यह मन को प्रसन्न रखती है, यदि समय व मात्रा के हिसाब से यह नियमित रूप से खाई जाए तो यह मन जो भटकता है इधर उधर, कभी कुछ करने को कभी कुछ करने को, उसको शांत रखती है, जिगर को बलवान बनाती है और मैथुन शक्ति को बढ़ाती है। पृथ्वी को बड़े आसानी से यह तोड़कर बाहर निकाल देती है। धर्म जो आता है उसमें भी अच्छा कार्य करती है। योनि में अगर इसको थोड़ा सा गीला करके रख दिया जाए तो यह गर्भ को ठहरने में भी मदद करती है। यह उसको मजबूत व उसकी नसों को ताकत देती है। तो दोस्तों इसके प्रयोग से आप बहुत सारी बीमारियों को बड़ी आसानी से नष्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों जावित्री में सबसे मौजूद जो तत्व होता है, मेन जो तत्व होता है, यह मैकलिग्नन तत्व है। यह इसका मेन घटक माना जाता है। और इसमें मौजूद माइक्रोबियल तत्व जो जीवाणुरोधी है, एंटी इन्फ्लेमेटरी जो सूजन को कम करता है, और एंटी कैंसर व एंटी डायबिटिक गुण भी होते हैं जो शुगर लेवल को कम करते हैं और कैंसर के जो कीटाणु उत्पन्न होते हैं उनको साथ ही साथ यह नष्ट करता रहता है। तो दोस्तों इसके साथ साथ यह लीवर व तंत्रिका तंत्र को भी मजबूत कर देता है, जिसके कारण शरीर हमारा सुडौल व तंदुरुस्त और निरोगी काया में बना रहता है। तो दोस्तों इस यह जानकारी आपको हमारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं। दोस्तों ऐसी नई नई व नॉलेजफुल वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हम अपनी वीडियो को विराम देते हैं। कल फिर मिलेंगे। सभी गुरुजनों को चरण स्पर्श, भाई बंधुओं को ढेर सारा प्यार और नमस्कार। जय भोलेनाथ, ओम नमः शिवाय। भोलेनाथ सदैव आप पर कृपा बनाए रखें। जय प्रकृति माता की।